Myself Dr. Manju Meena, Assistant Professor in Chemistry from Government College Kota. आज हम Heterocyclic compounds के अंतर्गत पाँच सदस्यीय विषम चक्रीय यौगिकों के रसायन के बारे में अध्ययन करेंगे। उसमें सर्वप्रथम हम पिरोल को देखते हैं। पिरोल, जिसका भी हमने प्रीवियस लेक्चर में अध्ययन किया था कि इसके संरचना अणुसूत्र क्या होता है, C four H five N. इसकी अनुनाद ऊर्जा का मान होता है 87.8 kilo joule mole inverse minus one. इसकी यह वलय कई प्राकृतिक यौगिकों, उदाहरणार्थ alkaloid, chlorophyll, haematin, vitamin B twelve आदि में पाया जाता है। यह कोलतार एवं अस्थि तेल बोन ऑयल में भी पाया जाता है। इसके बनाने की विधियां या प्रिपरेशन। फर्स्ट विधि है कोलतार व अस्थि तेल से। इसमें क्या करते हैं, सबसे पहले जांतव तेल लिया जाता है। जांतव तेल को तनु क्षार से हम धोते हैं, जिससे उसमें उपस्थित अम्लीय अशुद्धियाँ क्या हो जाती हैं, दूर हो जाती हैं। इसके पश्चात हम इसे तनु अम्ल से धोते हैं, जिससे क्या होगी, इसकी क्षारीय अशुद्धियाँ दूर हो जाती है जांतव तेल के अंदर से। फिर इस तेल का क्या करवाया जाता है, प्रभाजी आसवन। प्रभाजी आसवन करवाने पे जो प्रभाज प्राप्त होता है 100 से 150 डिग्री सेंटीग्रेड के मध्य, उसमें क्या उपस्थित होता है, पिरोल उपस्थित होता है। इस पिरोल को या इस प्रभाज को हम एकत्रित कर लेते हैं। पिरोल के शुद्धिकरण के लिए फिर इसकी क्रिया किससे करवाई जाती है, के ओ एच के साथ, जिससे कि हमें ठोस पोटेशियो पिरोल प्राप्त होता है। इसका फिर हम भापी आसवन कराते हैं या स्टीम डिस्टिलेशन, जिससे कि हमें शुद्ध पिरोल प्राप्त होता है, जो कि बॉइलिंग पॉइंट 131 डिग्री सेंटीग्रेड पर प्राप्त होता है। इस प्रकार कोलतार व अस्थि तेल से हम पिरोल को प्राप्त करते हैं। सेकंड मेथड है इसका एसिटिलीन एवं अमोनिया से। एसिटिलीन एवं अमोनिया को जब रक्त तप्त नली से में से प्रभावित करने पर हमें क्या प्राप्त होता है, पिरोल। एसिटिलीन के दो अणु मॉलिक्यूल लेते हैं और एक एन एच थ्री का, इसको रक्त तप्त नली में से प्रवाहित करते हैं तो उच्च ताप पर अमोनिया का क्या होता है, समांश विखंडन होता है और हमें क्या प्राप्त होता है, एक पिरोल।
थर्ड मेथड है इसका अमोनियम म्यूसेट से। अमोनियम म्यूसेट को गिल्सरोल के साथ 200 डिग्री सेंटीग्रेड पर आसवित करें तो हमें क्या प्राप्त हो जाएगा? पिरोल प्राप्त होगा। ये अमोनियम म्यूसेट का फार्मूला है। C double bond O O N H four C H O H C H O H C H O H C H O H C double bond O O N H four. इसको हम निम्न प्रकार से खुले रूप में भी लिख सकते हैं। जब हम इसकी क्रिया किससे करवाते हैं? गिलो, गिल्सरोल की प्रेजेंस में 200 डिग्री सेंटीग्रेड पर, तो निम्न प्रकार से अभिक्रिया होती है। ये बंद टूटेंगे, यहाँ पर से एक एच बंद नाइट्रोजन की तरफ, नाइट्रोजन की विद्युत ऋणता अधिक होने के कारण बंद के इलेक्ट्रॉन किस पर आ जाएंगे? नाइट्रोजन पर। और इधर ऑक्सीजन की विद्युत ऋणता अधिक होने के कारण नाइट्रोजन और ऑक्सीजन के बीच के मध्य के इलेक्ट्रॉन इधर की तरफ आ जाएंगे। इस कारण से यहाँ क्या होगा? एक सी ओ टू मॉलिक्यूल रिलीज हो जाएगा, यहाँ से एक एन एच थ्री रिलीज हो जाएगी। इसी प्रकार से यहाँ पर भी सी ओ टू और एक एन एच थ्री रिलीज हो जाएंगे और यहाँ पर क्या प्राप्त हो जाएगा हमें? एक डबल बॉन्ड। इसी प्रकार से यहाँ भी एक डबल बॉन्ड प्राप्त हो जाएगा और एक यहाँ पर से एच टू ओ निकल जाएगा। नेक्स्ट स्टेप में क्या बनेगा? Two H two O molecule बने इस प्रकार से, दो एन एच थ्री के मॉलिक्यूल बन गए और टू सी ओ टू ये प्राप्त होता है। अब इसकी क्रिया हम किससे करवाएं? अमोनिया से। अमोनिया से करवाने पे क्या होता है? ये H और यहाँ से ओ एच, इधर से H और ओ एच और ये एन एच इसके साथ बंध बना लेता है और हमें एक प्यूरो प्राप्त होती है और साथ में दो वाटर मॉलिक्यूल यहाँ से निकल जाते हैं। इस प्रकार से अमोनियम म्यूसेट से हमें पिरोल प्राप्त होता है। फिर है सक्सिनीमाइड से। सक्सिनीमाइड में कीटोइनोल समावयवता चलावयवता पाई जाती है। इसका कि जिंक की उपस्थिति में आसवन कराने पर हमें क्या प्राप्त होता है? पिरोल प्राप्त होता है। ये सक्सिनीमाइड का कौन सा रूप है? कीटो रूप। इनोल में ये कन्वर्ट होता है। किस प्रकार से? यहाँ पर के बंद के इलेक्ट्रॉन यहाँ आ जाते हैं, जिससे यहाँ क्या हो जाएगा? डबल बॉन्ड, और एक एच यहाँ से निकल जाता है और वो एच आके कहाँ जुड़ जाता है? ओ एच पर। तो इस प्रकार से इसका ये इनोल रूप प्राप्त होता है। जब हम इसकी जिंक की प्रेजेंस में करवाते हैं क्रिया तो क्या होता है? यहाँ से जिंक एक ऑक्सीजन और इधर से एक ऑक्सीजन लेकर जिंक ऑक्साइड के दो मॉलिक्यूल बाहर निकल जाते हैं और हमें एक प्रीरोल प्राप्त होता है। तो इस प्रकार से हम सक्सिनिमाइड से पिरोल प्राप्त कर सकते हैं। फिर है फ्यूरेन से। फ्यूरेन अमोनिया व भाप के मिश्रण को गर्म एल्यूमिना पर प्रभावित करके पिरोल का औद्योगिक उत्पादन किया जाता है।
फ्यूरोन है, फ्यूरोन में ऑक्सीजन की विद्युत ऋणता अधिक होने के कारण बंध के इलेक्ट्रॉन किधर आएंगे, ऑक्सीजन की तरफ, इधर से भी और इधर से, और यहाँ एन एच थ्री से ये करेंगे योग, तो क्या होगा, एन एच यहाँ जुड़ जाएगा और एच टू ओ के मॉलिक्यूल यहाँ से निकल जाएंगे और हमें क्या प्राप्त होगा, पिरोल। इसी प्रकार से फ्यूरेन की क्रिया मैथिल एमीन से करवाई जाए तो हमें क्या प्राप्त होगा, एल्यूमिनियम ऑक्साइड एवं के साथ भापी आस के मिश्रण के साथ गर्म करें तो हमें एन मैथिल पिरोल प्राप्त होता है। नेक्स्ट है पोरनोल संश्लेषण। इसके अंतर्गत वन फोर डाई कीटोन की जब अमोनिया अथवा प्राथमिक एमीन अथवा हाइड्रोजीन के साथ गर्म करके क्या प्राप्त होता है हमें, पिरोल एवं उसके व्युत्पन्न हमें प्राप्त होते हैं। इसमें किस प्रकार से क्रिया होती है, ये है वन फोर डाई कीटोन का कीटो रूप है। अब यदि इसके किसमें कन्वर्ट हो जाता है ये, पहले इनोल रूप में, यहाँ पर डबल बॉन्ड आ जाएगा, बंद के इलेक्ट्रॉन इधर की तरफ आएंगे और यहाँ का एच यहाँ से ओ एच की तरफ जुड़ जाएगा। अब इसकी क्रिया हम किससे करवा रहे हैं, अमोनिया से, तो क्या होगा, ये एच ये वाला बंद टूटेगा ऑक्सीजन की विद्युत ऋणता अधिक होने के कारण, तो यहाँ से ओ एच निकलेगा। इसी प्रकार से सेम यहाँ से भी ओ एच निकलेगा, वो यहाँ से एच ओ एच और एच ओ एस दो वाटर वॉल्यूम मॉलिक्यूल निकल जाएंगे और हमें क्या प्राप्त हो जाएगा इससे, two five di methyl pyrrole. Numbering कैसे होगी, one number, two, three, four और फाइव, तो टू फाइव डाई मेथिल पिरोल का इस प्रकार से निर्माण होता है। यही अभिक्रिया यदि हम सक्सन, सक्सीनेल्डिहाइड से करवाएं तो भी हमें पिरोल प्राप्त होगा, जिसका कि कीटो रूप इस प्रकार से, ये पहले किस में कन्वर्ट हो जाएगा, इनोल रूप में, और इसकी अभिक्रिया हम किससे करवाएं, एमीन से। तो सेम अभी हमने प्रीवियस स्लाइड में देखा था कि यहाँ से एच ओ एच और ये वाला एच ओ एच निकल जाएगा और हमें क्या प्राप्त होगी, हम पिरोल प्राप्त होगी। अगला है नोर संश्लेषण। यह भी पिरोल के व्युत्पन्न बनाने की सामान्य विधि है। इसमें अल्फा एमिनो कीटोन तथा बीटा डाई कीटोन अथवा बीटा कीटो एस्टर के मध्य संघनन करवाया जाता है। अल्फा एमिनो कीटोन अस्थायी यौगिक है, अतः इसे वहीं अभिक्रिया मिश्रण में बनाया जाता है। इसकी निम्न प्रकार से क्रिया होती है। Alpha amino beta keto ester का बनना, एसिटो एसिटिक एस्टर, इसका कौन सा रूप है ये, बीटा कीटो एस्टर रूप। अब इसकी क्रिया सबसे पहले हम किससे करवाएं, नाइट्रस अम्ल से। नाइट्रस अम्ल से क्रिया करवाने पर क्या होगा, यहाँ पर, यहाँ पर जो सी एच टू है, इसमें एच और कार्बन में कार्बन की विद्युत ऋणता अधिक है तो बंध कार्बन की तरफ टूटेगा, तो वहाँ क्या आ जाएगा? माइनस आवेश। और इधर O H N double bond O के अंदर ऑक्सीजन की विद्युत ऋणता होने के कारण बंध इस तरफ टूटेगा, तो यहाँ पर एन ओ पे क्या आ जाएगा? प्लस चार्ज, तो ये एन ओ कहाँ जुड़ जाएगा? इस माइनस से, इस प्रकार से। फिर इसका हम जिंक एवं एसिटिक एसिड की प्रेजेंस में क्या करवाते हैं? अपचयन करवाते हैं। अपचयन कराने से हमें क्या प्राप्त होगा? Alpha amino beta keto ester का कीटो रूप है ये। ये किस में कन्वर्ट हो जाएगा? इनोल रूप के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा। कैसे होगा? यहाँ पर ऑक्सीजन इस कार्बन से जुड़ा होने के कारण इसकी विद्युत ऋणता ज़्यादा हो जाएगी, तो बंध के इलेक्ट्रॉन इधर आएंगे और ये वाले बंध के इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन की तरफ जाते हैं, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? डबल बॉन्ड हो जाएगा और ये क्या किस में कन्वर्ट हो जाएगा? ओ एच, जो कि alpha amino beta keto ester का क्या है? इनोल रूप। अब ये alpha amino beta keto ester के किससे करवा करवाई जाएगी? बीटा कीटो एस्टर से। किस प्रकार से होती है? इसका हम इनोल रूप लें और बीटा कीटो एस्टर का भी हम क्या ले लें? इनोल रूप। तो क्या होगा? यहाँ पर ओ एच इस प्रकार से बंध टूटेंगे और इधर से एन एच टू निकल जाएगा और सेम इसी प्रकार से यहाँ से एच के बंध इधर आ जाएंगे और ये वाला ओ एच निकल जाएगा। तो क्या प्राप्त हो जाएगा हमें? C S three C double bond C C double O as it is ये जुड़ जाएगा। यहाँ से एक एच निकला है तो एन एच हो जाएगा। इधर की हम देखें तो ये same C double bond C हो जाएगा, ये एज it is ये जुड़ा हुआ है और इधर सी एस थ्री जुड़ा हुआ है और दो वाटर मॉलिक्यूल इसमें से निकल गए हैं, एक तो यहाँ से निकल जाता है और दूसरा एच यहाँ से। अब इसका हम क्या करवाएं? जल अपघटन। जल अपघटन करवाने से क्या होगा? ये प्राप्त होगा और उसकी फिर और अधिक गर्म करें तो हमें क्या प्राप्त होगा? टू फोर डाईमेथिल पिरोल। यदि बीटा कीटो एस्टर के स्थान पर हम क्या लें? बीटा डाई कीटोन लें तो four acetyl two ethoxy three five dimethyl pyrrole प्राप्त होता है। नेक्स्ट है हैंस संश्लेषण। इस विधि में क्लोरोएसीटोन व बीटा कीटो एस्टर तथा प्राथमिक एमीन के मध्य क्या करवाया जाता है? संघनन करवाया जाता है। यह है क्लोरोएसीटोन का कीटो रूप। इसको पहले किस में कन्वर्ट करते हैं हम? इनोल रूप में। तो यहाँ कार्बन और ऑक्सीजन में ऑक्सीजन की विद्युत ऋणता अधिक है, इस कारण से इस कार्बन की विद्युत ऋणता इस वाले कार्बन से अधिक हो जाएगी। तो बंध के इलेक्ट्रॉन किधर की तरफ आएंगे? इधर। तो यहाँ हो जाएगा डबल बॉन्ड और ये किस में कन्वर्ट हो जाएगा? ओ एच में। अब इसकी क्लोरोएसीटोन, अब ये है बीटा कीटो एस्टर का इनोल रूप, तो यहाँ से ये बंध इधर टूटेगा और ये वाला इधर, तो यहाँ से एच सी एल निकल जाएगा।
और इसकी क्रिया हम किससे करवा रहे हैं? एन एच थ्री से। तो इस प्रकार से हमें three carboxy two five di methyl pyrrole प्राप्त होता है। अब इसको हम गर्म करें तो यहाँ से सी ओ टू बाहर निकल जाती है, तो यहाँ से निकल जाएगी और C S three, C S three, तो क्या प्राप्त होगा हमें? टू फाइव डाई मेथिल पिरोल। इस प्रकार से हम हैंस संश्लेषण के द्वारा पिरोल को प्राप्त करते हैं। अब हम इसके पढ़ेंगे भौतिक प्रॉपर्टी गुण या फिजिकल प्रॉपर्टीज क्या है। यह एक रंगहीन द्रव होता है पिरोल, जिसका क्वथनांक कितना होता है? 131 डिग्री सेंटीग्रेड। यह जल में अल्प विलयशील है, किंतु एथेनॉल व ईथर में अत्यंत विलयशील होता है। वायु में खुला छोड़ने पर तीव्रता से ऑक्सीकृत या ऑक्सीडेशन होने के कारण गहरा काला हो जाता है। वह अंत में रेजिन जैसा हो जाता है। इसकी एक महत्वपूर्ण अभिक्रिया यह है कि यदि चीड़ की लकड़ी का टुकड़ा या चीपी पाइन स्प्लिंट को एच सी एल में भिगोकर पिरोल की वाष्प के संपर्क में लाया जाए तो वह तुरंत कौन से रंग की हो जाती है? रेड। इस परीक्षण से ही इस यौगिक का नाम क्या पड़ा है? पिरोल, क्योंकि ग्रीक भाषा में पायरोस का अर्थ होता है दहकता लाल, फायरी रेड, और लैटिन भाषा में ओलियम का अर्थ होता है तेल। अतः पायरोज ओ प्लस ओलियम से इसका नाम क्या पड़ा है? पिरोल। अब हम इसके रासायनिक गुण देखें तो पहला गुण हम देखें क्षारीय गुण। तो क्षारीय गुण या बेसिक कैरेक्टर, तो पिरोल एक दुर्बल क्षारक की भांति व्यवहार करता है। इसका पी के बी का मान आता है थर्टीन पॉइंट सिक्स और पी के ए का मान आता है पॉइंट फोर तथा के बी का मान आता है two point five into ten की पावर माइनस फोर्टीन। तो पिरोल की ये निम्न अनुनादी संरचना है। किस प्रकार से अनुनाद होगा? जो नाइट्रोजन पे एकाकी इलेक्ट्रॉन युग्म है वो इधर शिफ्ट होंगे और ये वाला बॉन्ड इधर टूट जाएगा, तो नाइट्रोजन में प्लस चार्ज आ जाएगा, यहाँ डबल बॉन्ड बन जाएगा और यहाँ पर माइनस नस चार्ज या एकाकी इलेक्ट्रॉन युग्म, ये यहाँ शिफ्ट होंगे और ये वाला बॉन्ड टूटेगा, तो यहाँ डबल बॉन्ड बन जाएगा और यहाँ पर एकाकी इलेक्ट्रॉन युग्म आ जाएंगे, फिर वापस से ये यहाँ आ जाएंगे। तो इस प्रकार से पिरोल के अंदर अनुनाद होता रहता है। पिरोल की उपयुक्त अनुनादी संरचनाओं से स्पष्ट है कि नाइट्रोजन परमाणु पर एकाकी इलेक्ट्रॉन युग्म प्रोटोनीकरण के लिए आसानी से उपलब्ध नहीं होता है। जैसा कि हम यहाँ देख रहे हैं कि जो एकाकी इलेक्ट्रॉन युग्म था वो उपलब्ध नहीं होगा, क्योंकि वह अनुनाद के द्वारा इस रिंग के अंतर्गत चला जाता है।
अतः पिरोल एक दुर्बल क्षार की भांति व्यवहार करता है। पिरोल पिरीडीन की तुलना में दुर्बल क्षार है क्योंकि पिरोल में नाइट्रोजन परमाणु पर उपस्थित एकाकी इलेक्ट्रॉन युग्म एरोमेटिक षटक बनाने में काम आता है। यदि पिरोल पर अम्ल की क्रिया द्वारा एक प्रोटॉन का योग होता है तो बना उत्पाद वन पिरोल धनायन अस्थायी हो जाता है क्योंकि उसमें अनुनाद के समान कोई स्थायीकरण कारक नहीं होता है। जैसे कि हम यहाँ देखें, प्रोटॉन का योग करवाएं तो ये इस प्रकार से होगा, तो क्या होगा, यहाँ पर एक हाइड्रोजन आयन जुड़ जाएगा तो ये पिरोल धनायन के रूप में बनता है। तो यहाँ पर एरोमेटिक षटक इसका कंप्लीट नहीं होता है, अतः यह अस्थायी है। इसके अतिरिक्त यदि हम सांद्र अम्ल अथवा गर्म तनु अम्लों से पिरोल की अभिक्रिया करवाएं तो इसका क्या हो जाता है, बहुलीकरण। किस प्रकार से होगा, ये यहाँ टूटेगा जैसे अनुनाद में हमने दर्शाया था, तो यहाँ पर तो प्लस चार्ज और लास्ट में यहाँ माइनस में क्या जुड़ जाएगा, एच। इस प्रकार से इसका बहुलीकरण होता है। अब हम देखें यहाँ ये जुड़ गया एच, अब दूसरे पिरोल से इसकी अभिक्रिया कराएं तो इस प्रकार से ये दूसरा पिरोल इसके साथ जुड़ता जाता है। इस प्रकार पिरोल की खनिज अम्लों के प्रति क्रियाशीलता या संवेदनशीलता के कारण इसका सल्फोनीकरण, नाइट्रीकरण आदि प्रतिस्थापन क्रियाएं क्षारीय अथवा दुर्बल अम्लीय माध्यम में संपन्न होती है। संक्षिप्त में हम कह सकते हैं कि पिरोल पर प्रोटॉन की क्रिया इस प्रकार से होती है। यहाँ से इस प्रकार से होगा तो यहाँ पर माइनस, तो यहाँ पर एक हाइड्रोजन आयन जुड़ जाएगा, फिर इधर टूटेगा और ये वाला यहाँ आ जाएगा, तो क्या होगा, यहाँ डबल बॉन्ड आ जाएगा, ये वाला बॉन्ड यहाँ शिफ्ट होने के बाद यहाँ डबल बॉन्ड है यहाँ, तो ये टू एच पिरोल धनायन में कन्वर्ट हो जाएगा। इसी प्रकार से यदि यों और यों टूटे तो यहाँ पर क्या होगा, थ्री हाइड्रोजन पिरोल धनायन प्राप्त होता है। इस प्रकार से हम पिरोल के क्षारीय गुणों की व्याख्या कर सकते हैं। Thank you.